Hey guys, welcome to the JK Study Online. Guys, मैं लाया हूँ आपके लिए एक important video on panchayat secretary VLW का सॉल्व पेपर जो कि हिमाचल प्रदेश में कंडक्ट किया गया था नवंबर 2021 में। तो गाइस, पूरा सॉल्व पेपर लाया है आपके लिए जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा Panchayat secretary यानी VLW के एस्पिरेंट्स के लिए ख़ास तौर पे। तो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि हमारी तरफ से कोई भी वीडियो आएगी तो आप उसको असेस कर पाओ सबसे पहले। तो गाइज़, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है ये। गाइज़, अगर आप देख सकते हैं ये पेपर मैंने लाया है हिमाचल प्रदेश में जो Panchayat secretary का एग्ज़ाम हुआ था, सेम लेवल था उसका और इसका, लेवल टू वहाँ पे भी है और लेवल टू यहाँ पे भी है, सेम सैलरी है और सेम वैकेंसी के लिए था, ठीक है। लेकिन सिलेबस जो सेम था वो मैं आपके सामने डिस्कस करूँगा, बाकी मैं बताता हूँ कुछ सिलेबस इसमें डिफरेंट भी था वो मैं आपको यहाँ पे बताता चलूँगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Rohtang pass connects the Kullu valley with which valley, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि रोहतांग वैली, रोहतांग पास है जो वो कुल्लू वैली को किस वैली के साथ कनेक्ट करता है। तो आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। आई होप आपने राइट आंसर कमेंट कर दिए होंगे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट रहेगा ऑप्शन सी यानी लाहौल एंड स्पीति वैली, ठीक है। लाहौल एंड स्पीति वैली से एक रिवर भी निकलती है, बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है वो J&K के लिए। कौन सी रिवर है वो भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। I hope आप, आप सब कमेंट कर रहे होंगे। तो गाइज लाहौल एंड स्पीति से कौन सी रिवर निकलती है, तो वो निकलती है चिनाब, ठीक है। चिनाब रिवर कहाँ से निकलती है, लाहौल एंड स्पीति एरिया से। तो नेक्स्ट है question number second, who is secretary general of the United Nation. Option A है Antonio Guterres, B Ban Ki moon, C Kurt Waldheim और डी ऑप्शन है कोफी अन्नान, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। इस पेपर की एक खासियत मुझे ये लगी कि इसमें जितने करंट अफेयर होने चाहिए उतने थे। JKSSB की एक ये रहती है कि ये अगर करंट अफेयर पूछेंगे भी तो बहुत ओल्ड पूछेंगे, जो एक करंट अफेयर्स एग्ज़ाम्स में होने चाहिए वैसे नहीं पूछते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छे लेवल का पेपर मिलेगा लेवल टू पोस्ट के हिसाब से, ठीक है। तो गाइज़ इसका राइट आंसर अगर अभी तक आपने कमेंट कर दिया है तो राइट रहेगा ऑप्शन ए यानी एंटोनियो गुटरेस, ठीक है। नेक्स्ट है इसके बाद question number third, Which is the oldest tiger reserve in India. ठीक है, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा टाइगर रिजर्व है इंडिया का जो सबसे ओल्डेस्ट है। ऑप्शन ए है Melghat, B Periyar, C Dudhwa, D Jim Corbett. आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। गाइज यहाँ पे हिंदी में भी दिया हुआ है, लेकिन आपका जो पेपर आएगा JKSSB का वहाँ पे सिर्फ आपको इंग्लिश में ही, जैसे यहाँ पे है सिर्फ इंग्लिश में ही आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो गाइज आप बता सकते हैं राइट, राइट आंसर आपको सिर्फ यही मिलेगा, ये नहीं मिलेगा। ठीक है, तो which is the oldest tiger reserve in India. I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिए होंगे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट रहेगा यानी option D Jim Corbett national park. ठीक है, तो इसका ओल्ड नेम क्या था? राजाजी नेशनल पार्क भी इसको बोलते थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। है कहाँ पे ये? तो ये है उत्तराखंड में, ये भी आपको याद रखना है कहाँ पे है ये, उत्तराखंड में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा इसके बाद हमारा question number four, which part of Indian constitution is called as soul of India. ठीक है, ये भी आपके सिलेबस में है। अगर इंडियन पॉलिटी का जो अगर आप पार्ट देखोगे तो ये फंडामेंटल राइट्स में ही आ जाता है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा पार्ट है या फिर कौन सा आर्टिकल है जिसको बोला जाता है साउल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, तो ऑप्शन ए है आर्टिकल 14 को बोला जाता है, ऑप्शन बी है आर्टिकल 32, ऑप्शन सी है आर्टिकल 29 और ऑप्शन डी है आर्टिकल 52। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट्स कर दिए होंगे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर फोर का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी आर्टिकल 32। ठीक है, आर्टिकल 32 को क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो रिट्स हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है कि आप कौन सी रिट्स आपको फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट कर सकते हो आप इससे। ठीक है, कौन सी रिट आपके कौन से फंडामेंटल राइट्स को आपको उसको प्रोटेक्ट करने में हेल्प करती है, वो सारी इंफॉर्मेशन आर्टिकल 32 में मिलती है। अब जब जब हम फंडामेंटल राइट्स डिस्कस करेंगे तो आपको मैं इसके बारे में बताऊंगा। ठीक है, तो इसका राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी आर्टिकल 32। नेक्स्ट है question number five, which five year plan is being implemented at present in India. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा फाइव ईयर प्लान है जो इम्प्लीमेंट किया गया है इंडिया में एट प्रेजेंट। तो गाइज आपको याद होगा कि अभी अगर देखा जाए फाइव ईयर प्लान्स नहीं चलते हैं, यहाँ पे क्या है प्लानिंग कमीशन बना दी गई थी।
तो गाइज़ आपको याद रखना है प्लानिंग कमीशन की जगह पे अभी क्या काम कर रहा है, तो वो कर रहा है नीति आयोग, ठीक है। ये मोदी गवर्नमेंट ने इसको स्टार्ट किया था 2014 से, ठीक है। तो अगर अगर हम फाइव ईयर प्लान्स को लेके चलें तो अभी कौन सा चल रहा है आप ये मुझे बता सकते हैं। तो ऑप्शन ए है ninth, B eleventh, C fourteen, D sixth, ठीक है। अगर फाइव ईयर प्लान्स को लेके चलें। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिए होंगे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट रहेगा ऑप्शन सी, यानी फोर्टीन्थ प्लान होता अभी अगर फाइव ईयर प्लान्स चल रहे होते, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six, who is the ex officio chairman of NITI Aayog, ठीक है। प्लानिंग कमीशन के बाद नीति आयोग आई थी, अब उसका एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन होता है, ठीक है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है अमिताभ कांत हैं, बी राजीव कुमार हैं, सी नरेंद्र मोदी या फिर डी किरण रिजिजू। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट्स कर दिए होंगे या कर रहे होंगे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर है वो है पीएम नरेंद्र मोदी, ठीक है। ऑप्शन सी राइट रहेगा, नरेंद्र मोदी ही जो हैं वो क्या है, चेयरमैन है नीति आयोग के, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि इसका वाइस चेयरमैन कौन है तो वो कौन है, वो अभी है राजीव कुमार। और अगर इसके अगर आपको पूछे जाए कि इसके सीईओ कौन है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, तो वो है अमिताभ कांत। इससे तीन क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं नीति आयोग से रिलेटेड, ठीक है। तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven, which among the following was the last ruler of Gupta empire. आपको बताना है, हिस्ट्री में से क्वेश्चन है ये कि गुप्ता एम्पायर का लास्ट रूलर कौन था, ठीक है। ऑप्शन ए है Chandragupta two, B Vishnugupta, C Kumar Gupta, D D Buddha Gupta, ठीक है। आपके पास फोर ऑप्शन हैं, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये। हिमाचल प्रदेश का जो बी एल डब्ल्यू यानी Panchayat secretary का एग्ज़ाम था, वहीं से ये एग्ज़ाम पेपर मैंने लाया है आपके लिए, तो आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी Vishnugupta. Vishnugupta was the last ruler of Gupta empire, ठीक है। नेक्स्ट है question number eight, Neeraj Chopra in 2020 Olympics won gold medal in which game. आपको बताना है कि नीरज चोपड़ा ने 2020 ओलंपिक्स जो हुए कब थे, 2021 में हुए थे, लेकिन वो थे 2020 ओलंपिक्स, उसमें गोल्ड मेडल जीता था इंडिया के लिए। एकमात्र अगर बोला जाए एक ही गोल्ड मेडल इंडिया ने जीता था वहाँ पे। तो वो इनमें से किस गेम्स में जीता था उन्होंने, ठीक है। तो ऑप्शन ए है रेसलिंग में, बी वेट लिफ्टिंग में, सी जेवलिन थ्रो में, डी डिस्कस थ्रो। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। ये इजी क्वेश्चन है अगर देखा जाए, क्योंकि ओलंपिक्स का तो सबको पता होता है अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो। गाइस अगर आपने अभी तक राइट आंसर कमेंट करना स्टार्ट कर दिए हैं तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर एट का राइट रहेगा ऑप्शन सी यानी जेवेलियन थ्रो, ठीक है। तो जेवेलियन थ्रो में उन्होंने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। नेक्स्ट है question number nine, temperature at which centigrade and Fahrenheit thermometer rate same, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप देखो टेम्परेचर किस डिग्री पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट में सेम रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए है फोर्टी डिग्री में, या फिर option B minus forty degree Celsius पे, या फिर ऑप्शन सी है टू सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस पे, या फिर डी ऑप्शन है फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। ये अगर देखा जाए तो ये साइंस से आया है क्वेश्चन। फोर सेकेंड है आपके पास, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया है तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है कि थर्मामीटर और थर्मामीटर पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट स्केल पर दोनों में क्या सेम रीडिंग्स रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है question number ten, air bubble in water behaves as, ठीक है। ऑप्शन ए है concave lens, B convex lens, C plane lens, D plano convex lens, ठीक है। इनमें से आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं कि एयर बबल जो वाटर में रह, रहते हैं वो किस तरह बिहेव करते हैं, किसकी तरह बिहेव करते हैं, लाइक कॉन्केव लेंस या फिर कॉन्वेक्स लेंस या फिर प्लेन लेंस या फिर प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये भी साइंस से क्वेश्चन आया है। I hope आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर टेन का राइट रहेगा ऑप्शन ए यानी कॉन्केव लेंस, ठीक है। एयर बबल्स कैसे होते हैं अगर आपने देखे होंगे इस तरह से, जो लेंस उठा हुआ होता है ऐसे तो वो कौन सा होता है, कॉन्केव लेंस, और कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है इस तरह से, ठीक है। आपने देखा होगा अगर कॉन्वेक्स लेंस की जो फ्रंट जो ऊपर से स्पेस रहती है वो इस तरह से होती है, और जो कॉन्केव लेंस होता है वो ऐसे, ठीक है। तो एयर बबल किस किस शेप में होगा, तो वो होगा कॉन्केव लेंस की तरह, तो वो उसी तरह बिहेव करेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का ए ऑप्शन राइट रहेगा। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर इलेवन है, which of the following is used for determination of age of material that we once alive, ठीक है। ये एक तरह से आप बोल सकते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी का भी क्वेश्चन है और ये हिस्ट्री में भी पूछा जाता है, ठीक है। हिस्ट्री में अगर आपने आर्कियोलॉजी में पढ़ा होगा तो वहाँ पे ये पूछा जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन अगर आपको समझ नहीं आया है तो इसमें पूछा गया है कि जो ओल्ड मटेरियल्स जो हम डिगिंग के थ्रू या फिर एक्सकवेशंस के थ्रू निकालते हैं, जब जैसे कि मोहनजोदारो से बहुत सी चीज़ें निकली थी, हड़प्पा से बहुत सी चीज़ें निकली थी, जब वो मटेरियल्स निकलते हैं उनकी एज डिफाइन करनी होगी ये किस कितने साल पुराना है, तो उसके लिए इनमें से कौन सा मेथड यूज़ होता है। ऑप्शन ए है N A double one, option B है एन फोर्टीन, या फिर ऑप्शन सी है सी ए ट्वेंटी, या फिर डी है सी फोर्टीन, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इवन ये अगर देखा जाए तो हिस्ट्री में ये लगभग फाइव टाइम्स पूछा गया होगा नेट में, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I hope आपने राइट आंसर कमेंट करना शुरू कर दिए होंगे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी सी फोर्टीन, जिसे कार्बन फोर्टीन डेटिंग भी बोलते हैं, ठीक है। कार्बन फोर्टीन डेटिंग के थ्रू हम क्या कर सकते हैं पता, age of the old materials पता कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसके बाद question number twelve, who is considered as the father of biology. इसमें से आपको बताना है कि किसको फादर ऑफ बायोलॉजी कंसिडर किया जाता है। जितने भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं ना, आपको उनके फादर्स पता होने चाहिए, ठीक है। ऑप्शन ए है Socrates, B Aristotle, C Birbal Birbal Sahni, option D है जेसी बोस, ठीक है। आपके पास फोर ऑप्शंस हैं, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। I hope आप राइट आंसर कमेंट कर रहे होंगे कमेंट बॉक्स में। तो गाइज क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का अगर आपने अभी तक कमेंट कर दिया है तो राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी एरिस्टोटल, ठीक है। इनको अगर हिंदी में देखा जाए तो क्या बोला जाता है, अरस्तु, लेकिन आपको हिंदी में नहीं देखना है, बी एरिस्टोटल, ठीक है। ये एरिस्टोटल वही हैं जिनको फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस भी बोला जाता है, और भी यानी बहुत से सब्जेक्ट हैं जो जिन, जिनमें इनको फादर की उपलब्धि हासिल है, ठीक है। किनको, एरिस्टोटल को। पॉलिटिक्स के फील्ड में भी इन्होंने बहुत काम किया हुआ है। सोक्रेट्स को तो आप जानते ही होंगे, बहुत बड़े ये विद्वान थे, किसमें, पॉलिटिक्स के ही थे, ठीक है। सोक्रेट्स कौन थे, ये अगर आप देखा होगा प्लेटो, प्लेटो के जो गुरु थे ये वही हैं, ठीक है, सोक्रेट्स। नेक्स्ट है question number thirteen, Which is the largest and the strongest bone in the human body. आपको इसमें से बताना है कि कौन सी इसमें से बोन है जो एक लार्जेस्ट भी है और स्ट्रॉन्गेस्ट भी है ह्यूमन बॉडी में, ठीक है। ऑप्शन ए है femur, option B sesamoid bone, option C axial skeleton, option D none of these. तो गाइज मैं एक एक क्वेश्चन आपको डिटेल में इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि कुछ आप में ऐसे भी होते हैं जिन्होंने जस्ट अभी स्टडी स्टार्ट की है, ताकि सबको ये समझ आए, ठीक है। तो गाइज इसका सिंपल सा है कि लार्जेस्ट और साथ में स्ट्रॉन्गेस्ट बोन कौन सी है हमारी ह्यूमन बॉडी में। तो अगर आपने अभी तक राइट आंसर कमेंट कर दिए हैं तो गाइज इसका राइट रहेगा ऑप्शन, ऑप्शन ए यानी फ्यूमर, ठीक है। Femur is the largest and the strongest bone in human body, ठीक है। नेक्स्ट रहेगा इसके बाद हमारा question number 14, who is the governor of Himachal Pradesh, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर यहाँ पे क्योंकि ये हिमाचल में पूछा गया थे, मतलब हिमाचल प्रदेश का पेपर था, तो यहाँ पे आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि who is the lieutenant governor of J and K, ठीक है। आपसे L G of J and K भी पूछा जा सकता है, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे लिख के दे देता हूँ lieutenant governor of J and K, ठीक है। आपको lieutenant governor of J and K भी पूछा जा सकता है, लेकिन यहाँ पे अगर आपने अभी तक इसके राइट आंसर पता कर लिया है या फिर नहीं भी आता है तो मैं आपको बता दूँ कि क्वेश्चन नंबर 14 का राइट है ऑप्शन सी यानी राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, ठीक है। राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर इसका राइट ऑप्शन है। और जग, L G of J and K आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा कि L G of J and K कौन है, क्योंकि आपको अगर आएगा तो इस, इस क्वेश्चन का तो आएगा L G of J and K, ठीक है। तो वो कौन है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अभी तक बता चुके होंगे, तो वो है मनोज सिन्हा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा question number 15, Shimla agreement was signed in which year, ठीक है। शिमला एग्रीमेंट जो साइन किया गया था ये कब किया गया था, आपसे ये पूछा है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है 1974, ऑप्शन बी है 1972, ऑप्शन सी है 1961, ऑप्शन डी है 1950, ठीक है। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर 15 का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी 1972, ठीक है। इंडो पाक वार हुई थी जो सेकंड, तो उसमें ये साइन किया गया था लास्ट में, ठीक है।
यहाँ पे हुआ क्या था कि ये जब साइन किया गया था तो इसका मैक्सिमम नुकसान ही हुआ था। इंडिया ने बहुत टेरिटरीज जीत ली थी लास्ट में, लेकिन फिर भी लास्ट में उनको गंवानी पड़ी थी क्योंकि यहाँ पे नेगोशिएशंस वो ढंग की नहीं कर पाए थे। ठीक है, आपके क्या कमेंट हैं इसके रिलेटेड आप, आप बता सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट रहेगा ऑप्शन बी 1972 एडी में ये साइन की गई थी, क्या? शिमला एग्रीमेंट। नेक्स्ट है question number 16, what was the childhood name of the Swami Vivekananda. ठीक है, स्वामी विवेकानंद का चाइल्डहुड नेम क्या है? ऑप्शन ए है सिद्धार्था, बी रामकृष्ण, या फिर विवेकनाथ, या फिर नरेंद्र नाथ। ठीक है, आप राइट आंसर गेस कर सकते हैं। बहुत बार ये एग्जाम्स में पूछा गया है कि स्वामी विवेकानंद का चाइल्डहुड नेम क्या था। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट करना शुरू कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी यानी नरेंद्र नाथ दत्ता। ठीक है, नरेंद्र नाथ दत्ता के नाम से इनको जाना जाता था। यहाँ पे सिर्फ नरेंद्र नाथ ही लिखा है तो आप नरेंद्र नाथ को टिक करोगे। ठीक है, who was the child, what was the childhood name of the Swami Vivekananda? It was Narendra Nath. ठीक है, नेक्स्ट है question number 17, Nalwari fair is mainly associated with which place in Himachal Pradesh. तो आपको बताना है कि ये जो नालवाड़ी फेयर है ये कहाँ पे होता है हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। ये हिमाचल प्रदेश का एग्ज़ाम पेपर था तो हो सकता है आपसे जे एंड के के ही कोई फेयर के बारे में पूछा जाए, क्योंकि जे एंड के का स्पेशली वहाँ पे मेंशन है। ठीक है, हो सकता है आपसे जे एंड के का खीर भवानी जो फेयर होता है उसके बारे में पूछा जाए। हो सकता है आपको जो शिवरात्रि पर यहाँ पर छोटा काशी जिसको बोला जाता है, परमंडल में जो होता है, मे परमंडल में जो फेयर होता है उसके बारे में पूछा जाए। ठीक है, तो आपको इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो अगर आपने क्वेश्चन नंबर 17 का मैं आपको सीधा राइट आंसर बता देता हूँ कि इसका ऑप्शन सी राइट रहेगा यानी बिलासपुर। ठीक है, बिलासपुर में ये होता है। ठीक है, नेक्स्ट है इसके बाद question number 18, in which year were the first elections to the Vidhan Sabha held in Himachal Pradesh. ठीक है, अब आपको पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश में विधानसभा इलेक्शंस कब हुई थी। ठीक है, इसका मैं आपको सीधा आंसर बता देता हूँ। तो इसका ऑप्शन सी राइट रहेगा यानी 1951। ठीक है, इसका क्या राइट रहेगा? 1969। तो आपको इससे एक और क्वेश्चन बनता है एक आ, कि In which year first election to the Vidhan Sabha held in J and K. अगर इस हिमाचल को हटा दिया जाए तो अगर यहाँ पे जे एंड के हो, ठीक है, तो आपको जे एंड के का बताना है कि जे एंड के में कब हुई थी, ठीक है। तो उसका अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसका राइट आंसर रहेगा 1967 में जाके हुई थी, ठीक है, 1967 एडी में, ठीक है। प्रॉपर रिसर्च से मैंने ये आंसर पता किया है, तो ये यहाँ पे कब हुई थी, 1967 में, ठीक है। आपको इस तरह से आ सकता है ये। नेक्स्ट है question number 19, who has been appointed as the forty eighth chief justice of India. बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर था ये कि who has been appointed as the forty eighth, ठीक है, फोर्टी एट्थ आपको पूछा गया है कि forty eighth chief justice of India कौन थे, ठीक है। तो ऑप्शन ए था Arvind Bobde, B N V Ramana, C Deepak Mishra, D T S Thakur. ये सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रह चुके हैं, लेकिन आपको बताना है कि फोर्टी एट्थ कौन थे, ठीक है। तो आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। अगर आप करंट अफेयर्स को पढ़ते होंगे तो ये आपके लिए कोई ज़्यादा मुश्किल या ज़्यादा टफ नहीं रहने वाला है, ठीक है। I hope आपने नाइनटीन का राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 19 का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी एन वी रमना, ठीक है। एन वी रमना जो हैं वो forty eighth chief justice of India हैं, ठीक है। इससे पहले कौन थे? इससे पहले थे अरविंद बोबड़े, ठीक है। उससे पहले दीपक मिश्रा, फिर उससे भी पहले टी एस ठाकुर थे। टी एस टी एस ठाकुर का आपको पता होगा ये कहाँ से थे, ये जम्मू एंड कश्मीर से थे, ठीक है। नेक्स्ट है इसके बाद question number twenty, which constitutional amendment of Indian constitutional is known as mini constitution, ठीक है। आपकी अगर सिलेबस में इंडियन पॉलिटी है तो उसका ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which amendment of the Indian constitution जिसे बोला जाता है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। ऑप्शन ए है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, अब बी ऑप्शन है फिफ्टी सेवन्थ अमेंडमेंट, या फिर ऑप्शन सी है फोर्टी थर्ड अमेंडमेंट, या फिर ऑप्शन डी है ट्वेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। I hope आप में से मैक्सिमम्स को ये आता भी होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का अगर आपने राइट कमेंट कर दिया है अभी तक राइट आंसर, तो मैं आपको बता दूं कि इसका राइट रहेगा ऑप्शन ए यानी फोर्टी सेकेंड। कब हुई थी ये? 1976 में, ठीक है। ये कब हुई थी? 1976 में। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से इसलिए जाता है, जाना जाता है क्योंकि यहाँ पे अभी तक जितनी भी अमेंडमेंट्स हुई हैं ना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, इसमें मैक्सिमम चेंजेस लाई गई थी, ठीक है।
मोरारजी देसाई के नाम को आपने सुना ही होगा, उनके टाइम पे ये हुई थी, जनता गवर्नमेंट के टाइम पे उन्होंने बहुत ज़्यादा चेंजेस लाई थी इसमें, ठीक है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में। फिर उसके बाद जब उनकी गवर्नमेंट हट गई थी तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुई थी, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें उनको रेक्टिफाई किया गया था, जो मतलब उनको चेंजेस लगती थी न्यू गवर्नमेंट को, उन्होंने उसमें चेंजेस लाई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ए राइट रहेगा। नेक्स्ट है question number twenty one, who is currently holding office of governor of Reserve Bank of India. आपको बताना है कि इनमें से कौन है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ऑफिस ऑफ गवर्नर होल्ड कर रहे हैं, ठीक है। यानी सिंपली पूछा जाए तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है, ठीक है। ऑप्शन ए है Urjit Patel, B T V Somanathan, C Nirmala Sitharaman, D Shaktikanta Das, ठीक है। ये अगर देखा जाए उर्जित पटेल और टी वी सोमनाथन और साथ में शक्तिकांत दास, ये तीनों कौन हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर रह चुके हैं, ठीक है। तो निर्मला सीतारमन तो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इनका तो इसमें रोल ही नहीं है, ठीक है। ऑप्शन ए, बी और डी में से राइट रहेगा, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। I hope आपने राइट आंसर कमेंट करना शुरू कर दिए होंगे। तो गाइज आपको मैं बता दूं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी शक्तिकांत दास, ठीक है। शक्तिकांत दास जो हैं वो हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर। नेक्स्ट है twenty two, Paralympics twenty twenty was held in which country, ठीक है। आपको बताना है कि ट्वेंटी ट्वेंटी में जो पैरालंपिक्स हुए थे वो किस कंट्री में हुए थे, ठीक है। अगर आपको पता होगा तो आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी जापान, ठीक है। कहाँ पे हुए थे? जापान। और अगर यहाँ पे कई बार ऐसा भी पूछा जाता है कंट्री का नाम नहीं पूछा जाएगा, सिटी का नाम पूछ लेंगे। तो सिटी कौन सी थी? टोक्यो, ठीक है, टी ओ के वाई ओ, ठीक है, टोक्यो में हुए थे ये। तो, तो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है question number twenty three, who has been appointed as forty sixth president of United States of America. आपको बताना है कि इसमें से फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट कौन है यूएसए के, ठीक है। अमेरिका के प्रेसिडेंट के बारे में पूछा गया है। ऑप्शन ए है Kamala Harris, B Barack Obama, C Joe Biden और ऑप्शन डी है डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं।
आई होप अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज इसका राइट रहेगा ऑप्शन सी यानी जो बाइडन, ठीक है। जो बाइडन जो है वो फोर्टी सिक्स्थ हैं और आपको याद रखना है फोर्टी फिफ्थ कौन से हैं, तो फोर्टी फिफ्थ हैं डोनाल्ड ट्रंप। और अगर आपको पूछा जाए फोर्टी फोर्थ कौन थे, तो फोर्टी फोर्थ जो थे वो थे बराक ओबामा, ठीक है। और कमला हैरिस जो हैं ये थी इनकी वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री का राइट रहेगा ऑप्शन सी यानी जो बाइडन, ठीक है। Joe Biden appointed as a forty six president of United States of America, ठीक है। नेक्स्ट है question number twenty four, which one is the biggest natural lake in Himachal Pradesh. आपको बताना है कि इनमें से बिगेस्ट नेचुरल लेक कौन सी है हिमाचल प्रदेश की, ठीक है। आपको जे एंड के के कॉन्टेक्स्ट में ये भी पूछा, ये भी आ सकता है, वैसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, लेकिन आपको अगर जे एंड के के कॉन्टेक्स्ट में पूछा जा सकता है कि डीपेस्ट लेक कौन सी है जे एंड के की, ठीक है। या फिर आपसे पूछा जाता जा सकता है कि बिगेस्ट फ्रेश वाटर कौन सी है, ठीक है। आपको इस तरह से भी कमेंट वहाँ पे आ सकते हैं। तो आई होप आपने इसका अभी तक कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट है वो है ऑप्शन ए यानी रेणुका लेक, ठीक है। Renuka lake is the is the biggest natural lake in Himachal Pradesh, ठीक है। तो जहाँ तक बात है लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक की, तो वो थी वुलर लेक, ठीक है। और अगर आपको पूछा जाए deepest lake of J and K, तो वो था मानसबल लेक, ठीक है, मानसबल लेक। इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty fifth, according to 2011 census which district of Himachal Pradesh has lowest female literacy rate, ठीक है। आपको बताना है कि इनमें से लोएस्ट फीमेल लिटरेसी रेट कहाँ पर है। ऑप्शन ए है कुल्लू में, बी लाहौल स्पीति, सी चम, चंबा, डी सिरमौर, ठीक है। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे पूछा जाता हिमाचल को कट करके, ठीक है, अगर हिमाचल को कट करके आपको जे एंड के होता तो आप क्या आंसर करते, ठीक है। इसका मैं आपको आंसर बता देता हूँ, इसका सी ऑप्शन राइट रहेगा यानी चंबा, ठीक है। Chamba is the lowest literacy female, lowest female literacy rate, ठीक है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, फीमेल लिटरेसी रेट है। तो जे एंड के की कौन सी होगी ये आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। आई होप अभी तक आपने बता दिया होगा। तो जे एंड के की अगर मैं आपको बता दूं तो वो है रामबन, ठीक है, फीमेल में भी और ओवरऑल भी रामबन।
ठीक है, इसके बाद जीके की सेक्शन लगभग कंप्लीट होती है। इसके बाद है सेक्शन बी यानी इंग्लिश। ठीक है, इंग्लिश में हमें क्वेश्चंस जो पूछे गए थे वो मैं आपके सामने ले आता हूँ। लगभग सेम ही है सिलेबस। ठीक है, इसमें आपको डिफरेंस नहीं मिलेगा। आपको 26 से लेकर 29 तक क्वेश्चंस जो हैं उसमें क्या करना है, from given options choose the word class to which the underline word in each sentence belongs. ठीक है, जो भी अंडरलाइन किया हुआ है ना, जैसे यहाँ पे कौन सा किया हुआ है, यहाँ पे किया हुआ है दिस। ठीक है, आपको बताना है जो दिस है, दिस इज़ ए बुक, वो कौन सा क्लास है, एडजेक्टिव क्लास है, एडवर्ब क्लास है या फिर नाउन या प्रोनाउन। ठीक है, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। आई होप आपने इसका राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर 26 का राइट रहेगा प्रोनाउन क्लास। ठीक है, ये कौन सी है, प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या होता है, जो नाउन की जगह पे लगता है। ठीक है, अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो। तो नेक्स्ट रहेगा इसके बाद question number seven, twenty seven, the train is running fast. आपको बताना है कि the train is running fast, इसमें फास्ट क्या है। ठीक है, ए प्रोनाउन है, बी नाउन है, सी एडवर्ब है या फिर डी एडजेक्टिव क्लास है। ठीक है, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हैं, ऐसे क्वेश्चंस वहाँ पे आ सकते हैं। ये बिल्कुल भी टफ नहीं है, एक इजी लेवल के ही बोल सकते हैं। ठीक है, लेकिन आपको भी JKSSB में सेम लेवल के ही आएंगे। ठीक है, तो गाइज 26 का अगर अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया है तो गाइज 27 का राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी एडजेक्टिव। ठीक है, क्या है, फास्ट जो है वो एक क्वालिटी डिफाइन कर रहा है, तो ऑप्शन डी राइट रहेगा यानी एडजेक्टिव क्लास है ये। ठीक है, नेक्स्ट है 28, he could not decide what to do. ठीक है, he could not decide what to do, इसमें डिसाइड, डिसाइड का आपको बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है noun, B verb, C adjective, D adverb clause. ठीक है, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आई होप आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज अगर देखा जाए तो डिसाइड पूछा गया है, वो क्या है, एक वर्ब है। ठीक है, वर्ब को हिंदी में अगर बोलते हैं तो क्या, क्रिया, जिसमें एक्शन का कोई तो कोई मतलब एक्शन के बारे में हमें पता चलता है। ठीक है, तो यहाँ पे डिसाइड कर रहा है तो ये एक वर्ब होगी। ठीक है, वर्ब क्लास 28 का बी। नेक्स्ट है 29, she is very tall. ठीक है, इसमें आपको बताना है कि टॉल जो है वो कौन सा क्लास है, एडजेक्टिव क्लास है, बी वर्ब, नाउन या फिर एडवर्ब। इजी क्वेश्चन है, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं।
आई होप आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस 29 का राइट रहेगा ऑप्शन ए, यानी एडजेक्टिव है ये, ठीक है। क्वालिटी है ना, टॉल, टॉल या टॉलनेस, ठीक है। तो ऑप्शन ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन का ए ऑप्शन राइट रहेगा। नेक्स्ट है इसके बाद thirty two thirty one questions, ठीक है। इसमें क्या है, choose the correct sentence from among the given options, ठीक है। आपको एक करेक्ट ऑप्शन ढूंढना है, ठीक है, इनमें से। तो ऑप्शन ए है he knows how to swim, B है shut the light, C she has given her examination, D Prem asked to Anil why he is angry, ठीक है। आपको इसमें से क्या बताना है, आपको बताना है जो इसमें से करेक्ट सेंटेंस है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 का आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। आई होप अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 30 का जो है राइट रहेगा ऑप्शन डी, यानी Prem asked to Anil why he is angry, ठीक है। जैसे बी ऑप्शन है शट द लाइट, कभी भी ऐसा नहीं होता, लाइट हमेशा ऑन ऑफ होती है, ठीक है। यहाँ पे 2 गलत है, ठीक है। आप देख सकते हैं ऑप्शन डी राइट रहेगा इसका। नेक्स्ट है question number 31, neither you nor I were selected, ठीक है। तो ऑप्शन बी है 20 miles are a long distance to cover in an hour, C option है a lot of work remains to be done, D है mathematics are my favourite subject. I hope अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 31 का राइट रहेगा जैसे ऑप्शन डी है mathematics are my favourite subject, are कभी भी नहीं हो सकता है। कैसे नहीं हो सकता है, क्योंकि मैथमेटिक्स जो है वो एक ही सब्जेक्ट है, ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे mathematics is my favourite subject आएगा, ठीक है। ये तो हो गया गलत। A lot of works remain to be done, इसमें भी रिमेन्स नहीं आना है, ये भी गलत है। Twenty miles are a long distance to cover in an hour, देखा जाए ये भी गलत है। ऑप्शन ए राइट रहेगा, neither you nor I were selected, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है, आपको बताना है थर्टी टू क्वेश्चन से लेकर thirty five, from given option choose a correct one to fill in the blanks in the following. Filling the blanks हैं आपके लिए, आपको इनमें से बताने हैं। फर्स्ट है थर्टी टू हमारा, ठीक है, थर्टी टू क्वेश्चन में पूछा है साइन हेयर डैश इंक, ठीक है, साइन हेयर डैश इंक आपको बताना है। ऑप्शन है with, by, from, in. I hope आप, आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा और आपको लग रहा होगा कि ऑप्शन ए इसका करेक्ट है, लेकिन आपको बता दूं मैं कि ए इसका राइट नहीं है, इसका ऑप्शन डी राइट रहेगा, यानी sign her, sign here in ink, ठीक है, ऑप्शन डी राइट रहेगा इसका, विद इंक कभी भी नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद है question number thirty three, I have not seen her dash January. Option है for January, B since January, C from January, D by January. आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइस, इजी क्वेश्चन है। I hope आपने अभी तक राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट रहेगा ऑप्शन बी, फ्रॉम कभी भी नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। आपको लग रहा होगा कि I have not seen her from January, from January नहीं होता है, सिंस जनवरी आएगा, ठीक है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। तो नेक्स्ट है question number thirty four, his father died dash cancer, ठीक है, डैश कैंसर, आपको राइट आंसर बताना है। I hope आपने अभी तक राइट आंसर करेक्ट कर दिया होगा। तो गाइज इसका राइट रहेगा ऑप्शन ए, यानी ऑफ कैंसर, ठीक है, his father died of cancer होता है, बाय या फ्रॉम कैंसर नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद है question number thirty five, I am busy just now but I will join you dash a moment, ठीक है। तो आपको फिल इन सब ब्लैंक्स में फिल करना है इन या फिर एट, ऑन या फिर ओवर। आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं गाइज। फोर सेकंड के बाद मैं आपको इसका राइट आंसर बता दूंगा।
आई होप अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज थर्टी फाइव का राइट रहेगा इन ए मोमेंट, ठीक है, ऑन ए मोमेंट या एट ए मोमेंट नहीं होगा, यहाँ पे राइट रहेगा option A. I am busy just, just now but I will join you in a moment, ठीक है, इन ए मोमेंट आता है। नेक्स्ट है इसके बाद आपको साइनोनियम, साइनोनियम यानी सेम मीनिंग होगा जिनका, ठीक है। ऑप्शन थर्टी सिक्स है, ऑप्शन ई क्वेश्चन थर्टी सिक्स है अनहैप्पी का बताना है आपको। ऑप्शन ए है timid, B dispute, C agreeable, D sad. बहुत इजी है, इजली आप बता सकते हैं। आई होप आपको थर्टी सिक्स का अभी तक कर लिया होगा क्योंकि इजी था। अनहैप्पी मतलब सैड, ठीक है। नेक्स्ट है अफ्रेड। अफ्रेड का क्या होगा? रेज, फ्राइटन्ड, मीन या फिर एक्यूज, ठीक है। राइट आंसर आप कमेंट कर सकते हैं, ये भी ज़्यादा टफ नहीं है, इजली आप कर सकते हैं। तो गाइज क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी फ्राइटन्ड, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, फेम का आपको सिनोनियम बताना है, सेम मीनिंग, ठीक है। फेम क्या होती है? तो फेम होती है देखा जाए तो जहाँ पे उसकी बहुत ज़्यादा रेपुटेशन हो, ठीक है। तो इसका राइट क्या रहेगा? ऑप्शन ए यानी reputation. Fame is a similar word to reputation. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, फोली, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको सिनोनियम नहीं है बल्कि एंटोनियम है, ठीक है। एंटोनियम मतलब अपोजिट वर्ड आपको बताना है, ठीक है। तो फोली का अपोजिट वर्ड क्या रहेगा ये आपको बताना है। आई होप आपने राइट आंसर कमेंट करना स्टार्ट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी विजडम, ठीक है। नेक्स्ट है question number forty, shame. Shame का आपको अपोजिट वर्ड बताना है, ठीक है। इजी है एकदम से, मैं आपको बता देता हूँ, आप राइट आंसर वैसे कमेंट कर सकते हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर फोर्टी का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी ग्लोरी, ठीक है। शेम मतलब बेइज्जती, ग्लोरी मतलब जिसका बहुत ज़्यादा, अम, जो मतलब फेमस हो, ठीक है, उसकी ग्लोरी, ठीक है। तो शेम का अपोजिट वर्ड क्या रहेगा यहाँ पे? ग्लोरी। नेक्स्ट है एनिमिटी। एनिमिटी का आपको, एनिमिटी मतलब दुश्मनी, ठीक है, उसका आपको अपोजिट वर्ड बताना है। ऑप्शन ए है agreement, B friendship, C concern, D cooperation.
आई होप अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 41 का राइट रहेगा फ्रेंडशिप, ठीक है। दुश्मनी का क्या होता है? फ्रेंडशिप यानी दोस्ती। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42। इसमें आपको क्या करना है, out of the given options choose the correct spelled word, ठीक है। इसमें से आपको बताना है कि इन फोर ऑप्शंस में से करेक्ट किसको, किसके स्पेलिंग जो है वो करेक्ट है। Option A B C D आपके सामने है, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं, इजीली कर सकते हैं, इतना टफ नहीं है ये। तो गाइस 42 का जो राइट रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए यानी आर्किटेक्चर, ठीक है, A R C H I T E C T U R E, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद सेम आपको यहाँ पे भी फोर ऑप्शंस हैं, आपको राइट ऑप्शन यहाँ पे टिक करना है। आई होप आपने राइट आंसर कमेंट करना स्टार्ट कर दिए होंगे। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 43 का जो राइट रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी यानी committee, C O double M I double T double E, ठीक है। ये आपको याद रखना है। कमेटी को तो आप कभी नहीं भूलना है, कमेटीज़ यहाँ पे बनती ही रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44 हरासमेंट, ठीक है। हरासमेंट का आपको करेक्ट वर्ड बताना है कि इसमें से करेक्ट स्पेल्ड वर्ड कौन सा है। ऑप्शन 4 आपके सामने है, ए बी सी डी, आप राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। आई होप अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर 44 का राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी harassment, H A R A double S M E N T, harassment, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 45, फोर ऑप्शंस आपके सामने है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड ही आपको बताना है, आप इनमें से बता सकते हैं। 4 सेकंड के बाद आपको मैं राइट आंसर बता दूंगा। आई होप अभी तक आपने राइट आंसर कमेंट कर दिया होगा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर 45 का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी C O M P E T I T I O N, ठीक है, कंपटीशन। तो गाइज इसके साथ ही इंग्लिश सेक्शन जो थी वो भी कंप्लीट होती है। इसमें 20 क्वेश्चंस थे और जीके के 25 क्वेश्चंस थे। इसके बाद जो इसमें सेक्शन थी हिमाचल के पेपर में वो थी सेक्शन सी हिंदी की, जो हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो हिंदी को तो हम डिस्कस नहीं करेंगे इसमें, ठीक है। ये जैसे आप देख सकते हैं हिंदी के थे यहाँ पे।
हिंदी हमारे यहाँ पे नहीं पूछी जाएगी। तो सेक्शन डी थी इसमें मैथमेटिक्स, ठीक है। मैथमेटिक्स की मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगा क्योंकि इसके सॉल्यूशंस आपको मैं साथ साथ में बताऊँगा। अगर ऐसे सिर्फ आंसर्स बताने होते तो मैं इसी वीडियो में ले आता, नहीं तो ये वीडियो बड़ी बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने क्या किया है कि इसकी इसके जो होंगे आंसर्स मैं अलग से ले आऊँगा, ठीक है, आपके लिए। तो गाइस इसी के साथ वीडियो को यहाँ पे ही कंप्लीट करते हैं। जैसे आप, मैं आपको क्वेश्चंस बता दूँ, ये सारे क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, मीन मीडियन मोड के भी हैं, एवरेज के भी हैं, बीच में अगर देखा जाए तो ट्रिग्नोमेट्री के भी क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं, और साथ में लास्ट में अगर आपने देखा होगा मीन मीडियन मोड का फिर से एक क्वेश्चन है, रियल नंबर्स नंबर सिस्टम में से भी आपको क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। इसके बाद अगर देखा जाए तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी आपको क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिले हैं। तो गाइस ये मैं अनदर वीडियो में लाऊंगा, अभी तक के लिए यहीं पे थैंक यू। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करना क्योंकि आप लाइक कम करते हो, ठीक है। Like and share please, thank you.